नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। स्टूडेंट, इस वीडियो में हम देखेंगे class 12 maths में जो आपका चैप्टर नंबर 5 है Continuity and Differentiability में एक्सरसाइज 5.5 का क्वेश्चन नंबर 17 से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 तक आपको मैं कंप्लीट बता चुका हूं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 17 काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में आपको differentiate करने के कोई जो फंक्शन है उसके differentiate करने के आपको तीन तीन मेथड मिलेंगे, ठीक है। तो तीनों सीखेंगे अच्छी तरह से। देखिए पढ़िए क्वेश्चन नंबर 17, differentiate करना आपको, ठीक है, इस फंक्शन का x square minus five x plus eight और फिर दूसरे ब्रैकेट में x cube plus seven x plus nine, ठीक है स्टूडेंट। इसका आप, आपको क्या करना है, differentiate करना है, ठीक है, इन थ्री वेज, तीन तरीके से करना है, मेंशन बिलो जिनको नीचे बताया हुआ है, ठीक है। तो पहली तरह, पहला जो तरीका वो क्या है, बाय यूजिंग प्रोडक्ट रूल। आपने किसका यूज करना है, प्रोडक्ट रूल का, यानी कि first function and d upon d x second function वाला, ठीक है। एंड दूसरा है बाय एक्सपेंडिंग द प्रोडक्ट, इस प्रोडक्ट को आपने एक्सपेंड करना है, ठीक है, and obtain a single polynomial. अब देखिए एक्सपेंड द प्रोडक्ट का मतलब आपने एक एक करके मल्टीप्लाई करनी है, आपको मल्टीप्लाई करनी अच्छी तरह से आती होगी, इसके इंटू इसके साथ, फिर इसके इंटू, ठीक है, ऐसा करके, यानी कि मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास कैसा मिलेगा, ऑब्टेन, यानी कि आएगा अ सिंगल पॉलिनोमियल, एक पूरा एक सिंगल पॉलिनोमियल आ जाएगा, तब उसका आपको क्या करना है, डेरिवेटिव करना है, ठीक है, क्लियर हो गया। थर्ड तरीका है कि आपको लॉगरिथमिक करना है, यानी कि लॉग लेके करना है differentiation, क्लियर है। तो आगे भी कह रहा है कि do they all give the same answer, क्या ये तीनों के तीनों सेम आंसर दे रहे हैं, क्वेश्चन कर रहा है, ठीक है। तो मैं पहले ही बता देता हूं, हाँ आंसर सेम आना चाहिए, चाहे रास्ते कोई भी हो, लेकिन टारगेट एक ही रहेगा, ठीक है, टारगेट एक ही रहेगा, रास्ते कितने भी बन जाएं लेकिन टारगेट एक ही है। तो मेथड कितने भी हो जाएं, इसका जो differentiate यानी कि जो इसका डेरिवेटिव निकलेगा इस फंक्शन का वो एक ही होगा, ठीक है स्टूडेंट। चलिए शुरू करते हैं हम। आपका जो फंक्शन है इस फंक्शन को पहले आप लेट कर लीजिए, y इक्वल टू ले लीजिए, ठीक है, y या f ऑफ x भी आप ले सकते हैं। तो x square minus five x plus eight और फिर दूसरे ब्रैकेट में x cube plus seven x plus nine, ठीक है स्टूडेंट। ये आपके पास क्या है, क्वेश्चन था, उसको हमने लेट कर लिया y के इक्वल, ठीक है जी। चलिए अब आप क्या करेंगे इसमें, इसमें आपको करना है सबसे पहले वाला मेथड यानी कि प्रोडक्ट रूल वाला। कौन सा रूल करना है आपको, प्रोडक्ट रूल। तो पहला पार्ट करते हैं हम प्रोडक्ट रूल वाला तरीका, ठीक है स्टूडेंट। तो प्रोडक्ट रूल के लिए आप क्या करेंगे, जो आपके पास फंक्शन है ना, ये आपके पास फंक्शन है x square minus five x plus eight, दूसरा आपके पास x cube plus seven x plus nine. तो यहाँ पे प्रोडक्ट रूल से कर रहे हैं, ध्यान रखना। तो आप लिखेंगे differentiate with respect to x. ये तो लिखना ही लिखना है आपने, ठीक है। आप कौन सा रूल लगा रहे हैं ध्यान रखना, प्रोडक्ट रूल। तो प्रोडक्ट रूल क्या होता है, तो y का तो क्या हो जाएगा simply d y over d x, यानी कि d y upon d x हो गया। तो y की तो कोई टेंशन ही नहीं है भाई, d upon d x y का क्या होगा, d y upon d x. इधर देखिए आप प्रोडक्ट रूल कैसे लगेगा, पहले इसको d अपॉन डी एक्स लगा लीजिए सबसे आगे, तो अभी लगाते हैं इसका प्रोडक्ट रूल कैसे लगता है, ठीक है। आपको पता ही है कि अगर एक फंक्शन क्या हो, u हो और एक फंक्शन v हो, तो क्या होता है, पहले u आता है, फिर d अपॉन डी एक्स किसका होगा स्टूडेंट, v का, फिर क्या आता है v और d upon d x x का, ठीक है। ऐसे तो लगता है, देखिए सिंपल है प्रोडक्ट रूल, आपने पीछे काफी क्वेश्चन बल्कि कर भी लिए इस टाइप के, ठीक है। इसको इधर है, इसको ऐसे ही रहने दो जैसा है। तो प्रोडक्ट रूल ये कहता है कि पहले ये वाला आ जाएगा आगे x square minus five x plus eight, फिर d अपॉन डी एक्स किसका होगा, इस वाले का, सेकंड वाले का, ठीक है, x cube plus seven x plus nine, ठीक है। फिर ये वाला आ जाएगा प्लस करके ये दूसरा वाला आगे लिखेंगे आप, तो d अपॉन डी एक्स किसका होगा स्टूडेंट आपका, तो यहीं पे जगह नहीं है, यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। d अपॉन डी एक्स किसका होगा फिर, फर्स्ट वाले का, ठीक है, क्लियर है। यही आपका प्रोडक्ट रूल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बात समझ में आ गई भाई, यही तो होता है d अपॉन डी एक्स। अगर आप किसका करें स्टूडेंट, एक u है और एक v है, तो पहले u आता है आगे, फिर d अपॉन डी किसका होगा, v का, फिर v आगे आ जाएगा और d अपॉन डी एक्स किसका होगा, u का। ये आपका प्रोडक्ट रूल है सिंपली, ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात है ही नहीं इसमें, ठीक है, कुछ भी नहीं है। अब बस आपको डेरिवेटिव करना अगर आपको आता है फटाफट डेरिवेटिव करना, तो I hope आपको अब बढ़िया करके आ गए होंगे डेरिवेटिव। इतने सारे क्वेश्चन मैंने बता दिए। x की पावर n वाला फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला लगेगा, x की पावर n वाला फॉर्मूला। तो आपको पता है x की पावर n का फॉर्मूला क्या होता है, n x की पावर n माइनस वन, ठीक है जी, ये फॉर्मूला होता है। देखिए n, n क्या है यहाँ पे थ्री है, तो थ्री का करेंगे तो स्टूडेंट थ्री, यहाँ पे n की जगह थ्री आ जाएगा, यहाँ पे n three minus one two, समझ में आ गया। ऐसे अगर फोर पावर होगी तो फोर और यहाँ पे फोर माइनस वन थ्री, यानी कि जो पावर है वो आगे आ जाएगी, यहाँ एक पावर कम हो जाएगी, यानी कि तीन की कितनी हो जाएगी दो। शॉर्ट तरीका बता रहा हूँ मैं, ऐसे मैं बोलूंगा x की पावर सेवन का करो तो यहाँ पे सेवन आ जाएगा, यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, बस बहुत सरल तरीका है, ठीक है जी। तो x क्यूब का डायरेक्ट कर दो यहीं पे, अंदर एक एक करके क्या ले जाना, बे हो जाए, लंबा हो जाएगा प्रोसेस, ठीक है। तो यहीं से कर दो एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर, समझ में आ गया। सेवन क्या स्टूडेंट कांस्टेंट, एक्स का कितना होगा वन होगा, एक्स का कितना होगा जी वन होगा differentiate, और नाइन क्या है कांस्टेंट है, कांस्टेंट जो अकेला होता है उसका जीरो, यहाँ पे तो एक्स है ना इसलिए जीरो नहीं होगा, तो सेवन कांस्टेंट माना जाएगा, एक्स का डेरिवेटिव आपको पता होना चाहिए वन है, ठीक है। बात आई समझ में, x cube plus seven x plus nine ऐसे ही रहेगा। अब इसका भी कर दो, एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा two x minus five x का कितना हो जाएगा वन और एट का जीरो हो जाएगा स्टूडेंट, कितना हो जाएगा जीरो, कांस्टेंट का डायरेक्ट जीरो, ठीक है। तो एक्स क्यूब का यहाँ पे एक्स स्क्वायर का टू एक्स, समझ में आ गया ना, एक्स की पावर एन वाला फॉर्मूला, फाइव कांस्टेंट एक्स का क्या होता है वन होता है, आपको कई बार ये बता भी रखा है। तो देखिए फाइनल करके लिखिए x square minus five x plus eight, यहाँ पे देखिए थ्री एक्स स्क्वायर बचेगा प्लस सेवन वन जा सेवन, जीरो को हटा दिया, ठीक है, मतलब जीरो ऐड करेंगे तो वही आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। X cube plus seven x plus nine, ठीक है जी, यहाँ पे क्या बचेगा आपके पास टू एक्स और माइनस फाइव वन जा फाइव, जीरो हटा दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे स्टूडेंट, आप एक एक करके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा इसलिए ये मल्टीप्लाई करने के बाद, ठीक है। तो ये आपके पास क्वेश्चन है x square minus five x plus eight, यहाँ से इसको थोड़ा आगे करते हैं, इधर तो आ गया d y over d x, इधर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। इधर पहले बल्कि मैं एक बार उसको उतार के लिख देता हूँ ताकि हमको बार बार इधर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है स्टूडेंट। इसको मैं नोट ही कर लेता हूँ ताकि मैं आपको यहाँ पे आराम से समझा पाऊँ, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट मैंने ये नोट ही कर लिया, ठीक है, उधर से पहले आराम से मैंने नोट कर लिया उसको ये पूरा का पूरा, ताकि मैं आपको बढ़िया तरीके से समझा पाऊँ, ठीक है, नहीं तो बार बार हमको पेज पलटने की जरूरत पड़ रही थी ना यहाँ पे, इसलिए अब आप देखिए मैंने ये पूरा का पूरा जैसा था वैसा ही उतार दिया, आप ना उतारें, ठीक है, इसको दोबारा, ठीक है। चलिए तो देखिए अब यहाँ पे आप एक एक करके क्या करनी है, आपने मल्टीप्लाई करनी है। देखिए एक्स स्क्वायर के इंटू इससे होगी, इन सबसे इंडिविजुअल सबसे होगी, तो यहाँ इंटू होगी तो थ्री एक्स की पावर कितना हो जाएगा स्टूडेंट, टू और टू फोर पावर हो जाएगी, ठीक है। अब इसकी इंटू इससे भी होगी तो कितना आ जाएगा सेवन एक्स स्क्वायर, डन बात, इसकी इंटू दोनों के साथ हो गई। अब माइनस फाइव की इंटू इसके साथ भी और इसके साथ भी, तो माइनस फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा, एक्स की पावर कितनी वन और टू कितनी power three power, minus plus minus five seven जा थर्टी फाइव एक्स, ठीक। चलिए आप एट की इंटू एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर और plus plus eight, eight seven जा फिफ्टी सिक्स, ये हो गई इनकी इंटू, डन बात। अभी ये भी है तो इसको भी लिखिए, प्लस करके यहाँ लिख देता हूँ मैं, ठीक है। एक्स क्यूब की इंटू यहाँ करोगे टू आ जाएगा, टू एक्स की पावर थ्री और एक्स कितना हो गया, एक्स की पावर फोर हो जाएगा, इसकी इंटू यहाँ तो माइनस का फाइव एक्स क्यूब हो गया। अब इसकी इंटू कीजिए सेवन टू जा फोर्टीन और एक्स इंटू एक्स कितना हो गया, एक्स की power two, seven plus minus minus seven five जा थर्टी फाइव एक्स एंड फिर नाइन टू जा एटीन एक्स हो गया और plus minus minus nine five जा फोर्टी फाइव। बात क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपने स्टूडेंट यहाँ पे क्या करना है, ऐड करने हैं, सेपरेट करने हैं, जो भी हो रहा है, ठीक है। और सबसे पहले x की पावर फोर वाला देखो, एक ये है और एक ये नजर आ रहा है, ठीक है। तो थ्री प्लस टू कितना हो गया, फाइव, मतलब जिनकी तो पावर सेम है ना वही एक दूसरे से ऐड होंगे। ऐसे नहीं कि आप x की पावर फोर को टू के साथ ऐड कर दोगे, थ्री के साथ सेपरेट कर दोगे, नहीं, same as it is power वाले देखने हैं, यानी कि लाइक टर्म्स ऐड होते हैं और वही सेपरेट होते हैं, ठीक है। अब फोर पावर हो गई, अब थ्री पावर देखो, मतलब उसमें चलता है ना डिक्रीजिंग ऑर्डर में, पहले बड़ी पावर फिर उससे छोटी पावर कौन है, थ्री, तो थ्री वाला एक ये आपके पास फिफ्टीन और एक ये है फिफ्टीन और फाइव कितना हो गया आपका ट्वेंटी, और भी है नहीं है तो यहाँ पे लिख देंगे आप ट्वेंटी एक्स की पावर थ्री, ठीक है स्टूडेंट, बात समझ में आ रही है। अब आप देखेंगे स्क्वायर वाले, स्क्वायर वाले आपके पास एक ये ट्वेंटी फोर है और एक ये फोर्टीन है, ठीक है। ट्वेंटी फोर में आप क्या ऐड कर लोगे स्टूडेंट, फोर्टीन ऐड कर लोगे, ठीक है। तो आपके पास आ जाएगा थर्टी एट, थर्टी एट में सेवन एट कर लोगे तो ये आ जाएगा आपके पास फोर्टी फाइव आ जाएगा, कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव एक्स स्क्वायर। समझ में आगे बात है। ऐसी आप एक्स वाला देखोगे स्टूडेंट, एक्स वाला कौन कौन है आपका, ये है थर्टी फाइव एक्स और थर्टी फाइव एक्स, यानी कि ये कितना हो गया आपका माइनस का स्टूडेंट सेवेंटी हो गया। लेकिन एट्टी अगर माइनस कर देंगे, एटीन अगर उसमें से क्या कर देंगे आप, माइनस कर देंगे स्टूडेंट, आप क्या माइनस करेंगे एटीन। देखिए थर्टी फाइव और थर्टी फाइव हो गया सेवेंटी एक्स माइनस का, और प्लस का एटीन है तो आपके पास जो रिजल्ट आ जाएगा वो आ जाएगा इनका फिफ्टी टू एक्स, क्योंकि एटीन सब्ट्रैक्ट कर दो सेवेंटी में से, ठीक है, साइन जो बड़ा उसका आएगा माइनस का। अब नंबर वाला आ जाओ, नंबर वाला 56 और 45 है, तो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दो तो ये बचेगा आपका कितना, 11 बचा, कितना 11। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर, ठीक है। थोड़ा सा कैलकुलेशन है आप देख लीजिए, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये कौन सा मेथड से यूज किया स्टूडेंट हमने, ये किया आपका हमने प्रोडक्ट रूल से, ठीक है। चलिए अब बात आती है सेकंड वाले की, यानी कि वो कह रहा है कि expanding in a single term, ठीक है। ये कह रहा है ना यहाँ पे देखिए, पढ़िए क्वेश्चन आराम से कि बाय एक्सपेंडिंग द प्रोडक्ट, इस प्रोडक्ट को एक्सपेंड करो and to obtain a single polynomial, आपको एक सिंगल पॉलिनोमियल बना देनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम उसको नोट ही कर लेते हैं क्वेश्चन क्या था, ठीक है। तो y इक्वल टू आपको पता है हमने क्या ले रखा है, y इक्वल टू ले रखा है स्टूडेंट, ये देखिए आप इधर से पूरा नोट कर लें, x square minus five x plus eight, x square minus five x plus eight, और दूसरे ब्रैकेट में आपको पता है क्या चीज़ है जी, x cube plus seven x plus nine, ठीक है। आप उधर से देख सकते हैं ये आपके पास है x cube plus seven x plus nine, ठीक। तो वो कह रहा है कि इनका पहले प्रोडक्ट निकाल लो, एक्सपेंडिंग द प्रोडक्ट, और इसको एक सिंगल फॉर्म बना दो, यानी कि इनटू करनी है एक एक करके, जैसे आपने यहाँ पे बाद में की ना, जब डेरिवेटिव हो गया था उसके बाद मल्टीप्लाई की, अब वो कह रहा है कि मुझे पहले ही मल्टीप्लाई करके दो तब डेरिवेटिव करना, तो कोई दिक्कत नहीं कर लेंगे। एक्स स्क्वायर के इंटू सबसे होगी, एक्स की पावर कितना हो गया देखिए फाइव हो गया, एक्स स्क्वायर किससे होगी तो सेवन एक्स की पावर थ्री हो गया, एक्स स्क्वायर के इंटू से होगी तो नाइन एक्स स्क्वायर, ठीक है। आप ऐसे भी कर सकते हैं या एक्स स्क्वायर के इंटू ऐसे ब्रैकेट फॉर्म में भी लगा सकते हैं, उससे लाइन बढ़ जाती है, यही होता है, ठीक है, कि इसकी इंटू इसके साथ, मतलब पहले ब्रैकेट लगाओ फिर इसका इसके ब्रैकेट फिर इसका इसका ब्रैकेट, ठीक है। मैं सीधा ही इंटू कर दे रहा हूँ, डन है बात। चलिए अब इसकी कीजिए, माइनस प्लस माइनस होगा, फाइव एक्स की पावर कितना स्टूडेंट फोर हो गया, कितना हो गया फोर, ठीक है। Minus plus minus seven five जा thirty five, x into x x square, ये एक्स स्क्वायर हो गया, minus plus minus nine five जा फोर्टी फाइव एक्स हो गया, क्लियर है, हो गए सबके इंटू। अब एट के करो, एट एक्स क्यूब हो जाएगा, eight plus seven sorry eight plus plus हो गया, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स हो गया, और एट नाइन जा सेवेंटी टू, ठीक है, धन्यवाद। चलिए अब same as it is power वाले पहले एक साथ ढूंढिए, एक्स की पावर फाइव तो यही है, अकेला ही है। अब एक्स की पावर फोर वाला ढूंढना हमने, कौन सा ढूंढना है स्टूडेंट, एक्स की पावर फोर वाला, तो उसको देखिए पहले है भी कि नहीं है, एक्स की पावर फोर वाला है, ये एक है, ठीक है। तो माइनस फाइव एक्स की पावर फोर वाला एक दिखा, ठीक है हमको, एक्स क्यूब वाला एक ये है और एक्स क्यूब वाला एक ये है, ठीक है। एट प्लस सेवन कितना हो गया जी, फिफ्टीन एक्स क्यूब हो गया। बात समझ में आ रही है। अब स्क्वायर वाला देखिए स्टूडेंट, ये नाइन है एक्स स्क्वायर और ये माइनस का कितना है थर्टी फाइव है, तो नाइन में से क्या माइनस कर देंगे आप, थर्टी फाइव माइनस कर देंगे, तो ये आपके पास जो रिजल्ट बचेगा वो बचेगा ट्वेंटी सिक्स बचेगा स्टूडेंट। कितना बचेगा, ट्वेंटी सिक्स एक्स स्क्वायर। बात समझ में आ गई। अब नंबर वाला देखिए, नंबर नंबर यही है सेवेंटी टू, ठीक है, ये आपके पास क्या है, नंबर है सेवेंटी टू और, और भी नहीं है, ठीक है, तो ये आ गया आपका प्लस का कितना सेवेंटी टू आ गया, ठीक है स्टूडेंट। ये आप, अच्छा इसमें एक्स वाला छोटा ना भी, ये 56 माइनस फोर्टी फाइव करेंगे तो अभी इसमें 11x आएगा स्टूडेंट, क्या आएगा 11x आप लिख दें, ठीक है, इसमें से ये माइनस करेंगे अभी 11x भी तो आएगा आपका, फिर आएगा 72, ठीक है। थोड़ा सा हम इसको भूल गए थे, ठीक है, मतलब इसको नहीं देखा था ना हमने प्रॉपर। देखिए x की पावर फाइव, फोर वाला देखा ये, अब थ्री वाला देखिए ये एट और सेवन फिफ्टीन हो गया, स्क्वायर वाला देखिए nine minus thirty five twenty six बचा, एक्स वाला देखिए fifty six minus forty five eleven बचा और सेवेंटी टू, ठीक है जी। चलिए अब डेरिवेटिव कर दो, लिख दीजिए differentiate with respect to x, ठीक है, एक्स के रेस्पेक्ट में आपको differentiate करना, थोड़ा आंखें थोड़ा इसमें वैसे हो जाते हैं ना काफ़ी चीज़ें, ठीक है। तो देखिए d y upon d x इधर, इधर डी अपॉन डी एक्स किसका, एक्स की पावर फाइव का, यहाँ पे फाइव क्या है कांस्टेंट, तो फाइव को बाहर ले लीजिए, डी अपॉन डी एक्स किसका करेंगे आप, एक्स की पावर फोर का, फिफ्टीन क्या है कांस्टेंट है, डी अपॉन डी एक्स किसका करेंगे स्टूडेंट आप, एक्स की पावर थ्री का, minus twenty six constant, d upon d x किसका करेंगे एक्स स्क्वायर का, प्लस इलेवन कांस्टेंट है, डी अपॉन डी एक्स किसका करेंगे एक्स का, और plus d upon d x seventy two, ये तो अकेला ही है, ठीक है, इसका तो जीरो हो जाएगा, डन। एक्स की पावर एन, तो एन आगे एक्स की पावर एन माइनस वन की फोर पावर हो जाएगा। समझ में आ गया क्या बोला मैंने, क्लियरिटी बात है, ये वाला फॉर्म लगा लीजिए, एन फाइव है तो फाइव और यहाँ फाइव माइनस वन फोर बचा, ठीक है, सिंपल है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। फाइव यहाँ पे भी एक्स की पावर फोर का फोर आगे, एक्स की पावर फोर माइनस वन यानी कि थ्री बचा, प्लस फिफ्टीन एक्स की पावर थ्री का थ्री आगे, एक्स की पावर थ्री माइनस वन यानी कि टू बचा, ठीक है स्टूडेंट, टू माइनस का ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पे भी टू आगे, एक्स की पावर टू माइनस वन यानी कि टू एक्स ही बचा सिंपली, और प्लस इलेवन और एक्स का क्या होता है वन होता है, और कांस्टेंट का तो क्या हो जाएगा लास्ट में जीरो हो जाएगा, ठीक है जी। चलिए तो फाइव एक्स की पावर फोर माइनस फाइव फोर जा twenty x cube plus fifteen three जा forty five x square, twenty six जा fifty two x plus eleven one जा कितना हो गया जी इलेवन हो गया, इलेवन वन जा इलेवन, ठीक है। ये हो गया आपका किसका value, d y upon d x का वैल्यू। देखिए आंसर सेम आ रहा, देखिए मिला लीजिए, यही आ रहा five x twenty forty five fifty two eleven, देखिए सब कुछ वही आ रहा, सब कुछ आप पूरा का पूरा आंसर मिला ले सेम आ रहा, तो आना भी चाहिए मैंने कहा, ठीक है। चलिए अब लास्ट तरीका समझते हैं, तो मैंने दो तरीके तो आपको बता दिए स्टूडेंट, ठीक है। अब लास्ट तरीका भी देख लेते हैं।
थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट क्या कर रहा था, देखिए पढ़िए ध्यान से, बाय लॉगरिथमिक differentiation, आपको लॉगरिथम से करना है, यानी कि लॉग लेके आपको करना है। तो पहले तो आप y इक्वल टू उतार लें जो आपके पास फंक्शन है x square minus five x plus eight, और दूसरा आपके पास x cube plus seven x plus nine, यही ना आपके पास फंक्शन। अब आप क्या करेंगे, सीधा taking log on both side, taking log, आपने लॉग लेना है ऑन बोथ साइड। अच्छा लॉग शॉर्ट फॉर्म है, पूरा फॉर्म होता है लॉगरिथमिक, ठीक है, बोथ साइड दोनों तरफ आपने लॉग लेना है। तो इधर भी आप ले लीजिए लॉग y, इधर भी लीजिए लॉग और x square minus five x plus eight, ठीक है जी। दूसरे ब्रैकेट में x की power three plus seven x plus nine, ये ये आपने ले लिया दोनों तरफ लॉग। अब यहाँ पे एक एक फंक्शन ये है, एक फंक्शन ये है, तो कौन सा फॉर्मूला लग जाएगा स्टूडेंट, आपको कई बार बता दिया मैंने, लॉग का प्रोडक्ट वाला m इंटू एन वाला क्या होता है, log m plus log n, ठीक है, ऐसे इसको ब्रेक कर देंगे आप, डन बात है। चलिए तो लॉग m प्लस लॉग इतना हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसको कीजिए इधर, इधर तो आ जाएगा लॉग y, ठीक है, इधर लॉग m, m मतलब ये आगे वाला x square minus five x plus eight और प्लस लॉग पीछे वाला यानी कि x cube plus seven x plus nine. तो इसको आप ऐसे क्या कर देंगे स्टूडेंट, ब्रेक कर देंगे। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप क्या कर दें, आप सीधा differentiate कर दें, आप लिख दें differentiate with respect to x, ध्यान रखना आंसर वही आना चाहिए हाँ आपका। तो देखिए हाँ, इधर d अपॉन डी एक्स इसका लॉग किसका, y का जी, इधर d अपॉन डी एक्स इसका log this x square minus five x plus eight, ठीक है, और plus d upon d x इसका log x cube plus seven x plus nine का, ठीक है जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा जी, लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स, एक्स मतलब वाई, एक्चुअली में ये एक्स नहीं है तो इसका क्या होगा, डी अपॉन डी एक्स होगा, किसका, वाई का, तो जिसको हम सीधा क्या लिख देते हैं, d y upon d x. भाई डी अपॉन डी एक्स अगर लॉग एक्स होता तो हम सीधा वन अपॉन एक्स करके इसको छोड़ देते हैं यहीं पे, ठीक है, कुछ भी इसको आगे करने की जरूरत नहीं थी, ठीक है। लेकिन एक्चुअली में स्टूडेंट ये एक्स नहीं है, ये तो हम सोच रहे हैं, मान रहे हैं, एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स, एक्स मतलब वाई, लेकिन एक्चुअल में एक्स नहीं है, तो यहाँ भी देखिए लॉग के लिए पूरा क्या समझा जाएगा, एक्स, लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स, एक्स मतलब पूरा आ जाएगा आपका, ठीक है ये। लेकिन क्या ये वाकई में एक्स है, नहीं है ना, तो इसका डी अपॉन डी एक्स निकालना पड़ेगा यहीं से, ठीक है। बात समझ में आई, क्योंकि ये छूट नहीं सकता भाई ऐसे एक्स सोच के, इसका भी डेरिवेटिव निकलेगा। ऐसी लॉग के लिए क्या है, एक्स है, तो लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स, एक्स मतलब ये पूरा उतर जाएगा, x cube plus seven x plus nine, लेकिन वो एक्स थोड़ी ना है, तो डी अपॉन डी एक्स उसका निकालना पड़ेगा, x cube plus seven x plus nine का, ठीक है जी। इस पर ब्रैकेट लगा दें, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।
देखिए तो one upon y d y over d x, इधर ये जैसा है उसको वैसे ही रहने देंगे, इसको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, फाइव एक्स प्लस एट। अब देखिए डेरिवेटिव कीजिए, अंदर यहीं से कर लीजिए, एक्स स्क्वायर का क्या होगा टू एक्स, कोई प्रॉब्लम, माइनस फाइव, एक्स का कितना हो जाएगा वन और एट का कांस्टेंट का जीरो। एक्स स्क्वायर का कौन सा टू एक्स, एक्स की पावर एन वाला फॉर्मूला, एन आगे टू माइनस वन वन ही रहेगा, ठीक है। फाइव कांस्टेंट एक्स का वन होता है, यहाँ पे भी इसको तो ऐसे ही रहने दो अपॉन वाले को, इसको डिस्टर्ब नहीं करना है जी आपने। और यहाँ पे देखिए एक्स क्यूब का कितना हो जाएगा three x square, seven x में सेवन और एक्स का कितना होगा वन और नाइन का कितना होगा बेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं है जी। चलिए अब आपके पास one upon y d y over d x आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जरा रिजल्ट बताओ कितना आ रहा, two x, two x minus five one जा फाइव, ये तो हटाओ जीरो का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो two x minus five into one से होगी तो यही आ जाएगा two x minus five upon x square minus five x plus eight, ठीक है। प्लस यहाँ भी देखो three x square plus seven one जा सेवन, जीरो ऐड करोगे तो वही आएगा, मतलब हटा दो उसको, तो three x square plus seven one सौ टू हो गए तो यही तो आएगा x cube plus seven x plus nine. ये अभी आपका one upon y d y upon d x आया, तो d y upon d x फिर कितना होगा, तो इस वाई की क्या हो जाएगी क्रॉस मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगी, ठीक है। अपॉन में है ना तो इधर इंटू में हो जाएगा, तो अंदर two x minus five upon में x square minus five x plus eight, फिर plus three x square plus seven और x cube plus seven x plus nine, ठीक है स्टूडेंट। ये आपने लिख देना जैसा है बाकी वही रख देना। अब y का वैल्यू कहाँ से रखोगे, y मतलब जो आपका क्वेश्चन चल रहा है, ठीक है, this is the value of y, ये वाली वैल्यू आप रख दें y की, ठीक है। यहाँ पे डन है जो आपका चल रहा है, तो यहाँ पे ऊपर से आप लिख दें क्वेश्चन से minus five x plus eight अंदर x cube plus seven x plus nine, और बाकी एक्चुअली अब आंसर तो ये नहीं आ रहा, आंसर तो कुछ और आ रहा आपका, ठीक है। तो यहाँ भी एलसीएम ले लीजिए, लाइन नहीं बढ़ा रहा हूँ मैं, सीधा एलसीएम ले लीजिए बल्कि यहाँ, ठीक है। आप वैसे ही लिखना चाहते हैं तो वैसे भी लिख सकते हैं, ये अगर ऐसे लिखना चाह रहे हैं एक लाइन तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं है मुझे, ठीक है। ऐसा लिख दीजिए बल्कि प्लस एट और plus three x square plus seven upon क्या जी x cube plus seven x plus nine, ठीक है। ये आपने वैसे उतार दिया। अब आप एलसीएम ले लो, मैंने कहा क्या ले लो एलसीएम, ठीक है जी। तो इधर तो आ जाएगा स्टूडेंट आपका x square minus five x plus क्या है एट है, ध्यान रखना प्लस क्या है एट है, यहाँ x cube plus seven x plus nine जैसा है वैसे ही आ जाएगा। यहाँ एलसीएम ये दोनों चीज़ें उतर जाएंगी, यहाँ अपॉन में क्या क्या उतर जाएगा आपका x square minus five x plus eight और दूसरे ब्रैकेट में x cube plus seven x plus nine आपका आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ध्यान से देखिए अंदर क्या है, टू एक्स माइनस फाइव है, इसकी इंटू किससे होगी, इससे, यानी कि x cube plus seven x plus nine और प्लस इसकी इंटू इससे हो जाएगी, यानी कि three x square plus seven की इंटू किससे होगी स्टूडेंट, इससे x square minus five x plus eight के साथ इसकी इंटू हो जाएगी, ठीक है जी। अब देखिए ये चीज़ तो स्टूडेंट कट गई है आपकी, देखिए x square minus five x plus eight यहाँ इंटू में, यहाँ डिवाइड में भी है, यहाँ x cube plus seven x plus nine यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो ये चीज़ तो कैंसिल हो गई। अब आपके पास ये चीज़ बची, इसको बल्कि मैं पूरा का पूरा पहले उतार देता हूँ ताकि आपको तब समझाने में मुझे दिक्कत ना हो, ठीक है स्टूडेंट। तो उसको मैं पूरा का पूरा उतार के ही लिख देता हूँ जैसा है वैसा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका d y upon d x का वैल्यू, ठीक है। उधर से आपने नोट कर देना पूरा का पूरा। तो क्या आपके पास टू एक्स माइनस फाइव है पहले, क्या है जी टू एक्स माइनस फाइव, फिर दूसरे ब्रैकेट में स्टूडेंट आपका है वहां पे आप देख लीजिएगा x cube plus seven x, x cube plus seven x plus nine, ठीक है। ये आपका यहाँ से आप देख सकते हैं ये चीज़, ठीक है। और प्लस आपका ये है ना, यहाँ पे ध्यान रखना ब्रैकेट लगा देना, ठीक है। Three x square plus seven, क्या जी आपका three x square plus seven, three x square plus seven, और दूसरे ब्रैकेट में स्टूडेंट आपका नोट कर लेते हैं वहीं से x square minus five x plus eight, ठीक है, x square minus five x plus eight, ठीक है। ये आपने नोट कर लिया वहां से, ठीक है। पीछे से मैंने ये नोट कर लिया, ये जो रिमेनिंग चीज थी। अब मल्टीप्लाई होगी इनकी, तो टू एक्स की पावर कितना हो गया, तीन और एक चार पावर हो गए, फोर पावर, टू प्लस पहले कर दो टू सेवन जा fourteen x into x, x की पावर टू, टू नाइन जा एटीन, ठीक है, एटीन एक्स आ गया। बात क्लियर, इसकी हो गई। अब इसकी minus plus minus five x cube minus plus minus five seven जा thirty five x minus plus minus five nine जा फोर्टी फाइव, डन बात इसकी हो गई सब। अब इधर आ जाओ, थ्री थ्री एक्स की पावर कितना फोर हो जाएगा, एक्स की पावर कितना हो जाएगा स्टूडेंट आपका फोर हो जाएगा। थ्री एक्स स्क्वायर किससे करो, plus minus minus three five जा फिफ्टीन एक्स की पावर थ्री एंड थ्री एट जा, ठीक है, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर एक्स का स्क्वायर, डन बात। अब सेवन की कर दो, seven x square seven five जा थर्टी फाइव एक्स माइनस का आ जाएगा, plus minus plus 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 seven eight जा फिफ्टी सिक्स। अब स्टूडेंट आपको इनको बड़ी पावर सबसे पहले देखनी है, सबसे बड़ी पावर कौन सी है, एक्स की पावर फोर है, तो टू प्लस थ्री कितना हो गया फाइव, एक्स की पावर फोर, ठीक है। अब एक्स क्यूब वाला पकड़ो आप, तो एक्स क्यूब वाला एक ही है एक ही है, तो फिफ्टीन और फाइव ये ऐड हो जाएंगे क्योंकि दोनों सेम साइन के हैं, यानी कि ट्वेंटी एक्स की पावर थ्री। और तो नहीं ना क्यूब, देख लो थोड़ा आंखें इधर उधर होती ना इसमें क्योंकि पहचानने पड़ते हैं। अच्छा स्क्वायर वाला देखो आप, स्क्वायर वाला ये है और एक ये है, ठीक है, और एक ये भी है, देखिए आप स्क्वायर वाला, देखिए इन सबको आपने ऐड कर देना, ठीक है। तो देखिए फोर्टीन प्लस सेवन हो गया कितना ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन में क्या ऐड कर देंगे ट्वेंटी फोर, देखिए ट्वेंटी वन में ट्वेंटी फोर ऐड कर देंगे, तो देखिए फोर प्लस वन फाइव और टू प्लस फोर्टी फाइव कितना आ रहा है स्टूडेंट आपका, ये फोर्टी फाइव आ रहा है एक्स स्क्वायर वाला, ठीक है। तो प्लस कीजिए फोर्टी फाइव एक्स स्क्वायर वाला, ठीक है, स्क्वायर वाला, हाँ ऐसी एक्स वाला देखिए आप, एक्स वाला आपका ये है एटीन एक्स, ये तो thirty five thirty five seventy x हो गया माइनस का, और ये एटीन प्लस करेंगे तो ओवरऑल माइनस का हो जाएगा फिफ्टी टू एक्स, किसका हो जाएगा स्टूडेंट, माइनस का फिफ्टी टू एक्स, ठीक है। आप फिफ्टी सिक्स माइनस फोर्टी फाइव करेंगे तो ये हो जाएगा आपका इलेवन। तो सभी हमने देख लिए हैं ढंग से। देखिए इसका आंसर भी आप जरा ध्यान से देखिए, वही आ रहा है सेम एज it is जो सबका आंसर आ रहा है, आप देख सकते हैं पीछे से मिलान करके आप कॉपी पेन जरूर निकालें, ठीक है स्टूडेंट। देखिए ये एक आंसर ये था फर्स्ट पार्ट का आपका, सेकंड पार्ट का आपने ये निकाला, देखिए सेकंड पार्ट का ये था, और थर्ड पार्ट का अभी हमने ये किया पूरा थर्ड पार्ट, ये देखिए यही किया हमने, और इसका आंसर भी सेम है। तो आप देखिए तीनों ही क्वेश्चन थे, देखिए ये लास्ट में ये भी कर रहा था ना, क्वेश्चनिंग भी कर रहा था ये क्या कि do they all give the same answer, क्या ये सभी के सभी सेम आंसर दे रहे हैं। तो आप लिख सकते हैं रीजन कि फ्रॉम, आपने तीनों से देखा होगा, फ्रॉम इक्वेशन नंबर कहाँ कहाँ से, फर्स्ट से देखा होगा, ठीक है, इक्वेशन मतलब वो क्वेश्चन ही ना बोल रहे हम, ठीक है, फर्स्ट है ना, एक्चुअली जो फर्स्ट पार्ट है, ठीक है, first part comma second part and जो थर्ड पार्ट से देखा होगा तुमने कि सबके सबके आंसर क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट। कि वी फाइंड दैट, कि वी फाइंड हमको मिला क्या, वी फाइंड दैट रिजल्ट, जो रिजल्ट आया यानी कि जो आंसर आया इज सेम, ठीक है, आई बात समझ में, सब जगह ये आंसर सेम था, ये अभी हमने देखा, ठीक है। तो आप कॉपी पेन निकालें और खुद भी इस क्वेश्चन को पूरा का पूरा करें। Thank you so much for watching this video.